गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English by PL Nareda में। इस चैनल पर आप English literature से संबंधित सभी तरह के वीडियो देख सकते हैं और ये सभी वीडियो RPSC द्वारा आयोजित प्रतियोगी परीक्षाओं एवं विश्वविद्यालयों की परीक्षाओं के लिए बहुत उपयोगी हैं। तो आज का हमारा वीडियो है Absalom and Achitophel by John Dryden. John Dryden के द्वारा लिखी गई ये कविता व्यंग्यात्मक कविता है। तो आइए हम इसका अध्ययन करते हैं। Absalom and Achitophel ये 1881 में लिखा गया जॉन Dryden का व्यंग्यात्मक कविता है। देखिए यहाँ पर मैं इस चित्र के माध्यम से आपको बताना चाहता हूँ, डेविड जो कि चार्ल्स सेकंड का प्रतिनिधित्व कर रहा है, यह एक एलेग्री की एलेग्रिकल पोइम है। एलेग्री क्या होती है? जब हम पुराने ज़माने से किसी पात्र को लेकर के उसको किसी नए पात्र पे आरोपित करते हैं या उसको एक रूपक के रूप में देखते हैं तो वो एलेग्री कहलाती है। यहाँ पे डेविड के बारे में पूरा, पूरी की पूरी कविता, पूरा का पूरा व्यंग्य डेविड के बारे में है जो कि चार्ल्स सेकंड का प्रतिनिधित्व कर रहा है। डेविड के एक पुत्र है जिसका नाम है Absalom. Absalom जो उसका इलेगिटिमेट सन था, यानी गैर कानूनी पुत्र था। और जेम्स ये डेविड का यानी चार्ल्स सेकंड का भाई है जो राजा बनना चाहता था। लोग वहां पर जेम्स को भी राजा बनाना चाहते थे, लेकिन Achitophel जो कि अर्ल ऑफ शाफ्टबरी है वो Absalom को जो कि चार्ल्स सेकंड का यानी डेविड का गैर कानूनी पुत्र था उसको राजा बनाना चाहता था। और यहाँ पर Achitophel जो है उसके सपोर्टर के रूप में हम जिमरी, सिमी और कोरा को देख सकते हैं। ये सारे के सारे लोग विग पार्टी के अगेंस्ट थे, जिसका क्योंकि Dryden जो है वो भी विग पार्टी से अलग हो गया था। तो यहाँ पर ये Achitophel जो है वो Absalom को राजा बनाना चाहता है और सारी की सारी कविता इसी पे आधारित है। किस तरह से वो Absalom को उकसाता है कि वो चार्ल्स से राज्य राज्याभिषेक करवाए, यानी वो राज्य राजा बनना, राज्य राजा का जो है उसको छीन ले, राजा का जो अधिकार है उसको छीन करके खुद राजा बने और जेम्स को राजा बनने से रोके। तो पूरी कविता इसी पर आधारित है। रेस्टोरेशन काल का महान कवि है। He remained poet laureate of England for some time. कुछ समय के लिए वो इंग्लैंड का पोइट लॉरेट भी रहा।
He wrote many poems and plays also. उसने खूब सारे प्लेज लिखे, खूब सारी पोएम्स लिखी। He was a great poet and dramatist. साथ ही साथ वो कवि भी है और नाटककार भी है। He became a Roman Catholic. अब क्या हुआ, उसने धर्म परिवर्तन कर लिया और वो रोमन कैथोलिक बन गया था। For this reason he was discarded from the post of poet laureate. हमने ऊपर पढ़ा था कि Dryden पोइट लॉरेट था और उसने धर्म चेंज कर लिया तो उसको उसकी पोइट लॉरेट की पोस्ट से निष्कासित कर दिया गया, यानी उसको हटा दिया गया। Absalom and Achitophel is widely celebrated satirical poem by John Dryden. ये जो Absalom and Achitophel कविता है ये सटायरिकल पोएम है, यानी ये व्यंग्यात्मक कविता है। इसमें व्यंग्य हैं। First published ano first published anonymously in November of 1681। Anonymously का मतलब होता है जिसका लेखक का पता नहीं हो उसको बोलते हैं एनोनिमस। तो ये 1881 में बिना लेखक के परिचय के प्रकाशित हुई। It is written using the heroic couplet form. ये जो कविता है ये हीरोइक कपलेट में लिखी गई है। And is considered one of the finest English political satire of all time. और इसको राजनीतिक व्यंग्य के रूप में जाना जाता है। It is credited with being the first written satire in English language. Credit का मतलब श्रेय। इस पोएम को English का फर्स्ट सटायर व्यंग्य होने का श्रेय मिलता है, यानी अंग्रेजी में इससे पहले सटायर नहीं लिखे जाते थे। Tells the biblical story of Absalom, और इसमें बाइबल की कहानी को बताया है, यानी इसमें बाइबल के पात्रों के माध्यम से चार्ल्स सेकंड के काल का वर्णन किया गया है। Biblical story of Absalom who rebels against King David. इसमें जो किंग डेविड है उसके खिलाफ बिब्लिकल स्टोरी Absalom की है, who rebels against King David, जिसने किंग डेविड के अगेंस्ट विद्रोह किया था। तो यहाँ पे चार्ल्स सेकंड वो किंग डेविड है और Absalom उसका जो पुत्र है उसने उसके पिता के खिलाफ किस तरह से विद्रोह किया था, क्योंकि वो इलेगिटिमेट सन था। This however is commonly understood as an allegorical reading, इसीलिए इसको एलेग्रिकल रीडिंग के रूप में जाना जाता है। एलेग्री यही होता है कि उसमें किसी अन्य पात्र को मोहरा बनाया जाता है, यानी जैसे हम ये कह सकते हैं कि कोई भी कहानी होती है, जैसे राम सीता, तो उस जमाने में उनको संबोधित करके वर्तमान समय में किसी के ऊपर अगर ऐसी कहानी बनाई जाती है तो वो एलेग्रिकल कही जाती है। जैसे किसी में राम जैसे आदर्श हो और उसको ऐसा बताया जाए तो वो एलेग्रिकल कहानी होती है। And the events of the poem are actually about Dryden's contemporaries Charles second. और इसमें जो घटनाएँ हैं वो पूरी तरह से चार्ल्स सेकंड के बारे में है, जो कि Dryden का समकालीन राजा था। कंटेम्प्रेरी मतलब समकालीन। एंड द एक्सक्लूजन क्राइसिस, और उस समय जो क्राइसिस था, एक्सक्लूजन क्राइसिस, निष्कासन, यानी चार्ल्स सेकंड को राजगद्दी से निष्कासित कर दिया गया था और उसके बाद जो क्राइसिस पैदा हुआ, जो विषम परिस्थितियां पैदा हुई, उनका वर्णन इसमें है। In writing the poem, Dryden hoped to rouse the populace against the Earl of Shaftesbury. In writing the poem, इस कविता को लिखने के पीछे Dryden होप, Dryden को ये उम्मीद थी टू रोज द पॉपुलेस की वो जनता को, पॉपुलेस मतलब पीपल, पब्लिक को अगेंस्ट कर देगा किसके, the Earl of Shaftesbury, along with the Whig party, और साथ के साथ ही विग पार्टी के भी। These groups had sponsored and advocated for this exclusion bill. ये जो लोग थे इन्होंने स्पॉन्सर किया और इन्होंने एडवोकेटेड किया, यानी इन्होंने सिफारिश की फॉर दिस एक्सक्लूजन बिल, इस एक्सक्लूजन बिल के लिए, और which if successful would prevent James second from succeeding to the throne. और अगर ये बिल सफल रहा होता तो जेम्स सेकंड जो है वो राजा बनने से चूक जाता, यानी जेम्स सेकंड राजा नहीं बन पाता। The bill was blocked by the House of Lord on two separate occasion. लेकिन ये जो बिल पेश किया गया इसको हाउस ऑफ लॉर्ड, वहाँ की जो सीनेट और हाउस ऑफ लॉर्ड दो वहाँ पे सदन हैं, तो उनमें से हाउस ऑफ लॉर्ड ने दो अवसरों पर रोक दिया। This was during the era of the Popish Plot, which took place during the year 1679 to 1681. और ये घटना सोलह सौ उन्यासी से 1881 के बीच में घटित हुई। The allegory begins by representing England as the biblical land of Israel. जब इस कविता में घटनाएं बताई जाती है तो ये इंग्लैंड से स्टार्ट होता है और उसको इंग्लैंड को बिब्लिकल लैंड ऑफ इजराइल के रूप में प्रस्तुत किया गया है, यानी बाइबल में जो इजराइल की जो जगह है उसको इंग्लैंड में बताया है। And the English man as the Jew, और English मैन को यहूदी के रूप में बताया गया है।
The group of antagonist in the poem is working against Charles David. जो खलनायक है, एंटागनिस्ट मतलब जो नायक के अपोजिट गुण वाला है, यानी जिसको हम विलेन कहते हैं, इस कविता में वो कार्य कर रहा है अगेंस्ट किंग डेविड। वो किंग डेविड के खिलाफ काम कर रहा है। Whose modern representation is Charles second. और किंग डेविड वर्तमान में कौन है? चार्ल्स सेकंड, यानी वो चार्ल्स सेकंड के खिलाफ षड्यंत्र बना रहे हैं। The first Earl of Shaftesbury takes on the role of Achitophel. और जो वहाँ का फर्स्ट अर्ल है, जिसको शाफ्टबरी का जो फर्स्ट अर्ल है, सामंत है, उसको Achitophel के रूप में बताया है। The leader of this group, वो इस लीडर, वो इस ग्रुप का लीडर है, यानी जो किंग डेविड के खिलाफ षड्यंत्र कर रहे हैं लोग, उस षड्यंत्र का मुख्य व्यक्ति Achitophel है, जो कि शाफ्टबरी का पहला अर्ल है। He exploits the anti Catholicism, वह एक्सप्लॉइट करता है, दोहन करता है वो किस चीज का? एंटी कैथोलिसिज्म, यानी कैथोलिक धर्म के विपरीत जो लोग हैं उनका, which was created during the Popish plot, और ये पॉपिस प्लॉट के समय का क्रिएशन था, यानी जब पॉपिस प्लॉट षड्यंत्र जो हो रहे थे पॉप के द्वारा किए गए, उस समय ये हुआ था। Achitophel decides that Absalom, in contemporary terms King Charles illegitimate son. Achitophel जो है वो ये डिसाइड करता है कि जो Absalom है, Absalom जो राजा है का बेटा है, लेकिन वो कैसा बेटा है, चार्ल्स सेकंड का वो इलेगिटिमेट सन है। इलेगिटिमेट मतलब गैर कानूनी, यानी वह उत्तराधिकारी के रूप में नहीं बल्कि गैर कानूनी बेटा है। Is the best candidate to take the throne instead. जो Achitophel है वो कहता है कि जो Absalom है वही राजा बनने का वास्तविक हकदार है। Zimri, Shimei and Korah followers of Achitophel. Achitophel जो इस षड्यंत्र का मुख्य व्यक्ति है, उसके फॉलोअर में जिमरी, सिमई और कोरा है। Are described in details throughout the conversation between Achitophel and Absalom. जब Achitophel Absalom से बात करता है तो उसके सपोर्टर के रूप में इनको अच्छे से बताया जाता है, ये भी उसका सपोर्ट करते हैं। This part of the poem distinctly This part of the poem distinctly resembles Milton's Paradise Lost. जब ये बातचीत होती है Absalom और Achitophel के बीच में, तो ये बिल्कुल वैसे की वैसी है जैसा कि मिल्टन के पैराडाइज लॉस्ट में होती है, which also list what is now known as an epic catalogue, और इसको एपिक कैटलॉग के रूप में भी समझ सकते हैं।
यानी महाकाव्य के रूप में भी हम इसको समझ सकते हैं। महाकाव्य के जो रूप है उसमें हम समझ सकते हैं। Achitophel begins a very long speech. Achitophel जो है Absalom को राजा बनाने के पक्ष में एक बहुत लंबा स्पीच देता है। जैसे सेटन, मिल्टन के पैराडाइज लॉस्ट में सेटन जो है उसका एक लंबा भाषण चलता है, ठीक उसी तरह से यहाँ पे Achitophel का भाषण चलता है। During which he attempt to convince Absalom to join his rebellion. और उसमें वो बताता है, Absalom से कहता है, उसको कन्विंस कर लेता है, अटेम्प्ट टू कन्विंस, उसको समझाने का प्रयास करता है कि तुम अपने विद्रोहियों को ज्वाइन करो, यानी तुम्हारे साथ जो विद्रोह कर रहे हैं उन लोगों को तुम अपने में मिला लो। He tells Absalom that the country cries for him to take the throne in secret. वह Absalom से ये भी कहता है कि ये जो कंट्री है, यहाँ के जो पीपल है, ये गुप्त रूप से तुम्हें राजा बनाना चाहते हैं। He said King Charles is not popular anymore because the Popish plot. वो ये भी कहता है कि तुम्हारे जो पिताजी है किंग चार्ल्स सेकंड, अब उनकी प्रसिद्धि उतनी नहीं रही क्योंकि जो पॉप ने जो प्लॉट फैला रखा है, पॉप ने जो षड्यंत्र रच रखा है उसकी वजह से। And he has no other allies, और अब उसके कोई दूसरे फ्रेंड्स भी नहीं बचे, सब उसको धोखा देने पे उतरे हुए हैं। Achitophel says that Egypt, modern translation here is France, will help Absalom to claim the throne as his own. वह Achitophel Absalom से यह भी कहता है कि जो इजिप्ट है, क्योंकि ये एलेग्री है तो उसमें इजिप्ट जो है मॉडर्न फ्रांस के लिए आया है कि फ्रांस जो है वो तुम्हारा हेल्प करेगा, वो तुम्हारे लिए सिंहासन की दावा करेगा। He not only has the royal blood that is necessary to gain support of the people, और वो ये भी कहता है कि तुम्हारा जो खून है वो रॉयल ब्लड है, और न केवल तुम रॉयल ब्लड के हकदार हो, but would be a much better king than anyone who would inherit the throne by means of succession. बल्कि तुम तो उन सभी लोगों से ज़्यादा अच्छे सक्सेशन साबित होंगे जो कोई भी इस उत्तराधिकार को या इस सिंहासन को ग्रहण करेगा, उन सबसे बेटर हो तुम। Here the reader is meant to understand the reference of James. यहाँ पर हम जेम्स का रेफरेंस भी समझ सकते हैं, क्योंकि दूसरे जो लोग थे वो जेम्स को राजा बनाना चाहते थे, लेकिन Achitophel जो है वो Absalom को राजा बनाना चाहता था। Absalom defends his father saying David is a good king and he and has always treated with kindness. Absalom जो है वो अपने पिता का बचाव करता है, डिफेंड करता है, और वो कहता है कि मेरे पिताजी एक अच्छे राजा हैं और उन्होंने मेरे साथ बहुत अच्छा बर्ताव किया है, तो मैं किस तरह से मतलब उनसे राज्य हथिया लूँ, ये एक अच्छा, अच्छी बात नहीं है। But Absalom is also ambitious, लेकिन Absalom की महत्वाकांक्षा तो है कि वो राजा बने, and is fighting against the constant flattery that Achitophel is giving him. और Achitophel जो उसको बार-बार राज्य अधिग्रहित करने के लिए प्रोत्साहित कर रहा है, उसकी वजह से वो निरंतर आगे बढ़ रहा है। Absalom refuses to turn against his father, लेकिन फिर भी Absalom अपने पिताजी के अगेंस्ट होने के लिए मना कर देता है। He says the crown should go to the person who rightfully deserve it. वो कहता है कि ताज उसी को मिलना चाहिए जो उसका उचित उत्तराधिकारी है। डेविड्स ब्रदर, और ये किसको मिलना चाहिए? डेविड के ब्रदर को मिलना चाहिए, यानी जो मेरे पिताजी है उनके भाई को मिलना चाहिए, डेविड के भाई को। Who has all the royal virtue, जिसके अंदर सारे ही रॉयल वर्च्यूज है, उसके अंदर सारे ही सद्गुण हैं। He admits his illegitimate birth makes him unsuited for the job. वो कहता है मैं, मेरी जो उत्पत्ति है वो लेगिटिमेट नहीं है, कानूनी उत्पत्ति, यानी मेरे पिताजी ने गैर कानूनी तरीके से शादी करी और इसीलिए मैं जो है इस जॉब के लिए उचित नहीं हूँ, यानी मैं राजा बनने के लिए उचित नहीं हूँ। खास and wishes he had been born heir, खास में लेगिटिमेट पुत्र के रूप में पैदा होता। Achitophel renews his persuasion tactics. फिर Absalom क्या करता है, उसकी जो टैक्टिक्स है, रिव्यू रचना जो वो काम में ले रहा है, उसको फिर से परसोसन का मतलब होता है फुसलाना, राजी करना, उसको रिन्यू करता है। यानी वो जो Absalom को समझाने की जो उसकी कला है उसको फिर से वो तैयार करता है। He implores Absalom to save the religion, commonwealth and liberty of their country. अब की बार वो कहता है तुम्हारे धर्म को बचाओ, तुम्हारे कॉमनवेल्थ को बचाओ और तुम्हारी स्वतंत्रता को बचाओ। ऑफ देयर कंट्री, इस देश के लोगों के धर्म को लिए, कॉमनवेल्थ के लिए और लिबर्टी के लिए तुम्हें राजा बनना चाहिए। The throne needs someone powerful like Absalom. और वो कहता है कि राज सिंहासन एक शक्तिशाली व्यक्ति के हाथ में होना चाहिए, जैसे कि तुम। David on the other hand is weak and gives the people too much. David बूढ़ा हो चुका है, कमजोर है और वो लोगों को बहुत ज्यादा ध्यान देता है।
The nation has been carefully weakened, पूरा राष्ट्र कमजोर हो चुका है। And they have a right to choose their own king, इसीलिए उनके पास अधिकार है कि वे अपना राजा बना सके। James is also jealous of Absalom, और वो ये भी कह देता है कि जो जेम्स है वो Absalom से ईर्ष्या करता है। Who should claim the throne as an act of self defence, और इसीलिए Absalom को सिंहासन को हथियाना एक डिफेंस की तरह है। यानी जेम्स एक अच्छा राजा नहीं है, वो ईर्ष्या करता है Absalom से और वो उसका प्रतिद्वंदी हुआ और उस प्रतिद्वंदी से लड़कर के तुम्हें सिंहासन बचाना है। Achitophel tells Absalom to pretend to defend King David and then accuse James of plotting to murder the king. Achitophel Absalom से कहता है कि तुम प्रिटेंड करो, प्रिटेंड मतलब बहानेबाजी करो, टू डिफेंड किंग डेविड, राजा को बचाने का। किससे? जेम्स से। और जेम्स क्या कर रहा है? जेम्स प्लॉटिंग कर रहा है। प्लॉटिंग मतलब षड्यंत्र कर रहा है, टू मर्डर द किंग, राजा को मारने का। तुम इस तरह का बर्ताव करो कि जेम्स जो है उसके भाई को मारना चाहता है और तुम बचाना चाहते हो। This will allow Absalom to force David grant him Absalom succession. और जब तुम इस तरह से करोगे, इस तरह का बहाना करोगे, तो डेविड जो तुम्हारे पिताजी है वो तुम्हें अपने आप उत्तराधिकारी बना देंगे। Achitophel also argues that David wants to do this anyway. Achitophel ये भी बता देता है कि तुम्हारे पिताजी डेविड जो है वो यही चाहते हैं हर हाल में, but will not without some external pressure, लेकिन एक्सटर्नल प्रेशर के बिना वो ऐसा काम नहीं करेंगे। यानी जब तक बाहरी दबाव नहीं आ जाता तब तक वो कैसे ये काम कर सकते हैं। तुम उनके पुत्र हो तो उनके पुत्र को राजा बनाना, उनका उत्तराधिकार देना उनका हक है, वो चाहते हैं। लेकिन उनका भाई जेम्स जो है वो राजा बनना चाहता है, लेकिन वो इस काम को कैसे रोके? उनके पास बाहरी प्रेशर होगा तब जाके ऐसा कर सकते हैं। तो तुम बाहरी प्रेशर बनाओ। Achitophel says that David is like a woman who pretends to avoid man's advances but secretly wants them. Achitophel बड़ी ही चतुराई से कहता है कि डेविड जो है उस औरत की तरह है जो प्रेम चाहती है अपने प्रेमी से, लेकिन गुप्त रूप से वो खुद चाहती है, लेकिन वो आगे अपने एडवांसेस जो है नहीं करती है, यानी वो खुद आगे चल करके नहीं करती है। वो चाहती है कि ऐसा करे उसका प्रेमी, लेकिन फिर भी वो कर नहीं पाती है। ठीक ऐसी स्थिति डेविड की हो रही है। This rather troublesome argument finally convinces Absalom to commit a pleasing rape upon the crown. और इस अंतिम हथियार से, यानी जब Achitophel ने कहा कि तुम्हारे पिता की स्थिति उस प्रेमिका की तरह है जो प्रेम चाहती है अपने पति से लेकिन कहती नहीं है, इस अंतिम वाक्य से Absalom ने क्या किया? Commit a pleasing rape upon the crown, वो उस ताज पर टूट पड़ा। Pleasing rape upon the crown. The youth has now been gulled into becoming a tool for Achitophel's ambition. और जो युवा है has now been gulled into becoming a tool for Achitophel's ambition. Achitophel की जो महत्वाकांक्षा थी वो इस तरह से पूरी हो जाती है। वो Absalom को जो राजा बनाना चाहता था वो इस तरह से पूरी होती है। The rest of the poem deals with the beginning of the rebellion. अब जो बाकी कविता बचती है उसमें यह बताया जाता है कि किस तरह से विद्रोह की शुरुआत होती है, लीड बाय Achitophel Shaftesbury, और किस तरह से Achitophel उसका प्रतिनिधित्व करता है। All within the very powerful and resonant allegory of the Bible. और पूरी की पूरी कविता जो है उसमें बाइबल की एलेगरी की गई है, रूपक के रूप में उसको बताया है। Absalom makes a very successful public speech promising peace to the people. और Absalom जो है बहुत ही पावरफुल भाषण देता है जिसकी वजह से लोगों में शांति बनी रहती है। Dryden explains the many political issues throughout the poem in great details. और Dryden ने बहुत अच्छे शब्दों में उस समय के जो राजनीतिक इश्यूज थे उनको कविता में समझाया है। He makes a number of political arguments. उसने कई तरह के राजनीतिक तर्क भी दिए हैं। All the while employing the use of the poetic verse, और उसने पोइटिक वर्स काम में ली है, यानी काव्य, काव्य के माध्यम से उसने समझाया है। The poem finally ends with King David's speech. और फिर कविता का अंत जो है किंग डेविड के भाषण से होता है। During which he upholds his traditional rights, जिसमें वो उसका जो ट्रेडिशनल राइट था उसके बारे में बात करता है, यानी उसका परंपरागत जो अधिकार है उसके बारे में बात करता है। Offers conciliation to all the rebels but also demonstrates firmness in his decision. वह जितने भी विद्रोही हैं उन सबसे कॉन्सिलेशन के लिए कहता है, समझौता करने के लिए कहता है, लेकिन फिर भी वह उसके डिसीजन में अडिग है और वह इस तरह की बातें करता है। Beware the fury of patient man, धैर्यशाली व्यक्ति के फ्यूरी मतलब गुस्से से सावधान रहो। अगर कोई व्यक्ति धैर्यशाली है और अगर उसको गुस्सा आ गया तो वो बहुत खतरनाक होगा। All the empire is no more than power in trust. जितने भी साम्राज्य चल रहे हैं वो सिर्फ एक ही बात से चल रहे हैं, पावर इन ट्रस्ट, यानी शक्ति में विश्वास करना पड़ेगा। Thanks Google. इस वीडियो को बनाने के लिए मुझे गूगल से हेल्प लेनी पड़ी, इसलिए thanks Google. Google का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। Thank you.